आज की इस वीडियो में हम जानेंगे Kaifi Azmi जी के बारे में। Kaifi Azmi जी का पूरा नाम अख्तर हुसैन रिजवी था। इनका जन्म 14 जनवरी 1919 में माजवा आजमगढ़ ज़िले में उत्तर प्रदेश में हुआ था और इनकी मृत्यु 10 मई 2002 में हुई। मृत्यु के समय इनकी उम्र तिरासी वर्ष थी। व्यवसाय से ये कवि थे और गज़ल व नज़्म लिखते थे। Kaifi Azmi जी का विवाह शौकत आज़मी से हुआ और शौकत आज़मी भी पेशे से कलाकार ही थीं। इनकी दो संतानें हैं, शबाना आज़मी जो पेशे से कलाकार हैं और बेटा बाबा आज़मी। इन्होंने फिल्मों के बहुत मशहूर गाने लिखे, जैसे कर चले हम फिदा, हकीकत फिल्म, वक्त ने किया क्या हंसी सितम, कागज़ के फूल, एक जुर्म करके हमने चाहा था मुस्कुराना, फिल्म क्षमा, जीत ही लेंगे बाजी हम तुम, शोला और शबनम, धीरे धीरे मचल ए दिले बेकरार, फिल्म अनुपमा, ज़रा सी आहट होती है तो दिल पूछता है, हकीकत, ये दुनिया ये महफिल, मशहूर फिल्म हीर रांझा। 1975 में आवारा सजदे के लिए Kaifi Azmi जी को साहित्य अकादमी पुरस्कार प्रदान किया गया। 2002 में साहित्य अकादमी फेलोशिप से सम्मानित किया गया। 1970 में सर्वश्रेष्ठ गीत के लिए राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार प्रदान किया गया। Kaifi Azmi को राष्ट्रीय पुरस्कार के अलावा कई बार फिल्म फेयर अवार्ड भी मिला। भारत सरकार ने उन्हें पद्मश्री से सम्मानित किया। Kaifi Azmi जी को भारत के चौथे सर्वश्रेष्ठ नागरिक पुरस्कार पद्मश्री से सम्मानित किया गया। इसके अलावा उन्हें उत्तर प्रदेश के उर्दू अकादमी पुरस्कार और उर्दू के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। उन्नीस सौ अट्ठानवे में महाराष्ट्र सरकार ने उन्हें ज्ञानेश्वर पुरस्कार से सम्मानित किया। उन्हें जीवन भर की उपलब्धि के लिए प्रतिष्ठित साहित्य अकादमी फेलोशिप से सम्मानित किया गया था। सन 2000 में उन्हें दिल्ली सरकार और दिल्ली उर्दू अकादमी द्वारा पहला मिलेनियम पुरस्कार दिया गया था। उन्हें विश्व भारती विश्वविद्यालय शांति निकेतन से डायरेक्टरेट की उपाधि से भी सम्मानित किया गया था। इनकी मृत्यु 10 मई 2002 में हुई। मृत्यु के समय इनकी उम्र तिरासी वर्ष थी। सरकार ने नई दिल्ली में रामकृष्णपुरम और हैदराबाद में उनके नाम पर एक सड़क का नाम भी रखा है। सरकार ने कैफियत एक्सप्रेस नामक एक ट्रेन का भी उद्घाटन किया है, जो उनके गृह नगर आजमगढ़ से पुरानी दिल्ली तक चलती है। मेरी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मधु कलश चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।